आजन करेंगे लेटर H, H for hand, H for horse, page number 28, अब हमको यहाँ पर पहले numbering देखने हैं, सबसे पहले हमको क्या करना है, 1 यहाँ पर starting dot है, यहाँ से start करना है, इस तरह से curve करके standing line करनी है, standing line करके down आके again curve करना है, यह हमारा complete होगा, next फिर हम यहाँ से एक, यहाँ पर आकर हम standing line करेंगे, fourth number वाली standing line करेंगे, then यहीं से हमको pencil अप ले जाकर इस तरह से curve करके, इस तरह से 7 number पर आना है, तो यह नम्रीन से आप एक बार दो तिन बार practice कर लेना, उसके बाद हमको यहाँ पर trace करना है, lining में देखो red line पर जाना है, again इसमें blue line पर आकर curve करना है, यहाँ red to blue standing line करनी है, और यहीं से हमको अप जाके curve करके blue line तक आकर छोड़ना है, ठीके, यहाँ पर हम देखते है, red line पर जाएंगे and then down आकर blue line पर curve करेंगे, फिर यहाँ से हम एक standing line करेंगे, standing line करी हमने, उसके बाद again up जाकर और इस तरह से curve करके, यहाँ blue line के यहाँ पर छोड़ना है, ओके,